इसी बजट रहा है, आप जानते हो गरीब विसान, जवान, मजदूर सब के हित में रहा है, अब तक के सबसे बड़े 45 लाख करोड का बजट रहा है, और आदिवस्री छेत्रों की विकास के लिए भी एक लब्वे के माद्यम से लोगों को जो रोजगार मिलेगा, हमारे खोद जो किसानों को जो दे जा रहे है रासी, वो ब्रकारार रहेगा, रोजगार गांटी के रासी में कोई कमी कटाउती नहीं की गई है, आईस्मान भारत के अंतरगत, जो प्रावधान है, वो पहले साल के अपक्चा ज़्यादा है, प्रधान मंत्री आवाश, पिछले साल की भ बजट का प्रावधान है, इस बजट का विपक्ष ने भी सराना किया है, सभी लोग तारिप किये हैं, और आज हमारा देश पांचवई स्थान पर पहुंचा हुआ है, इतने मतब दो-दो साल तक के करोणा अब नाना प्रकार के करोणा काल के बाद भी हमारे देश का है, इसलिए मैं परधान मंतरी और हमारे वित मंतरी को बधाई देता हूं, साथ-साथ हमारे बजट को सब जगा सरहाया गया है, हमारे मीडिया की माध्यम से, हमारे मीडिया वास्यों को भी मीडिया वाल इलेक्टरनिक मीडिया हो, चैप्रिंट मीडिया हो, यह सब को मैं धन देखो 337 क्रोड रेल की सुपीति जो हमारे बानु परतापद से घड़ड़के ले गई हैं यहाई हमारे कांकेर की जोणने के लिए हम लोग लगे हुए हैं क्योंकि सामने में गगरेल बाद की करन बड़ा डिश्टर वह रहा है और चारमा के दोनों किनारे ले आते बड़ी बस्ती आती है फिर भी हम लगें कहीं न कहीं से लाए जाय करके आए दिन हम रेल मंत्री से मिलते रहते हैं हम दूसरा योजना बना रहे हैं कि यह अब हमारे भानू परतापुर से सीधा पूरी की ने जो उलिसा पूरी वहां के लिए ट्रेंड की सुधा दिया जाए ऐसा हम ल रोजगार कांटी के पूरा पैसा आ रहा है रोजगार कांटी के पैसा को नर्वा घरवा घुर्वा बाली